बॉलिवुड में जल्दी शादी करने का रिवास कोई नई बात नहीं है और ये ट्रेंड काफी सालों से बॉलिवुड का हिस्सा बन गया है तो आईए दिखते हैं कि बॉलिवुड की कौन से ऐसी पाच एक्ट्रेस हैं जिनोंने काफी कम उमर में ही फिल्मे दुनिया की उचाईयों को छोने के बाद बॉलिवुड से किनारा कर लिया बॉलिवुड के चिंटू यानि के रिशिक अपूर ने जब नीतू से अपने प्यार का इजहार किया तो जैसे हजारों लड़कियों का दिल ही तूट गया फिल्म के शूटिंग के दौरान रिशिक अपूर हमेशा से ही अपने सहय कलकार नीतू को तंग किया करते थे जिस वज़े से नीतू उनसे काफी चिर्ती भी थी लेकिन उनके तकरार कप प्यार में बदल गए तो उनों को पता ही ही चला और महस 24 साल की उमर में ही दोनों ने शादी कर ली वैसे तो उमर में डिमपल राजी से करीबन 15 साल चोटी थी लेकिन कुछ कारणों की वज़े से उन दोनों का ये रिष्टा जादा समय तक नहीं चल सका और ये दोनों एक दूसरे से अलग रहने लगे अगर आफाओं पर यकिन करें तो ऐसा कहा जाता है कि राजेश खना शूटिंग में काफी व्यस्त रहते थे और चाहते थे कि दिमपल उनकी दोनों बेटियों की देखपाल घर में रहकर ही करे इसके लावा उनकी कुछ ऐसी आदते थी जो कि दिमपल को पसंद नहीं आई जिसके कारण दोने एक दूसरे से अलग रहने लगे लेकिन कभी भी डाइवोर्स के लिए फाइल नहीं किया दिव्य भारती और साजित नाडिया डवाला दिव्य भारती और साजित फिल्म के शूटिंग के दौला ने एक दूसरे को अपना दिल दे बैठे और महज 18 साल की उमर में दिव्य ने साजित से शादी कर दी हाला कि इन दोनों का साथ काफी लंबा नहीं रहा क्योंकि सान 1993 में दिव्य की अचानक अपार्टमेंट से गिर कर मौत हो गई जिसके बाल पुलिस ने इस केस की काफी चानबीन की लेकिन ये पता नहीं चल सका कि ये हादसा था या मडर आखिर में साल 1998 में इसे एक्सिदेंटल देथ कहकर केस को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया भागिशी ने भी महज 19 साल की उमर में अपने करीबी दोस्त हिमालिया से शादी कर ली और हमेशे के लिए बॉलिवूड का अलविदा कह दिया वैसे तो उमर में दिलिव कुमार साइरा से 22 साल बड़े थे लेकिन महस 12 साल की उमर से ही साइरा अपना दिल दिलिव साब को दे चुकी थी और उनकी ये लव स्टोरी फिल्म शूटिंग के दौरान शुरू हुई लेकिन दोनों में उमर से जादा अंतर होने की वज़े से काफी बाते भी कही जा रहे थी लेकिन दोनों ने इसे दर किनार कर शादी करके अपने रिष्टे को एक मुकमल जहां दिया